हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study for exam and knowledge में। आज हम लोग बात करने वाले हैं एम्फीबिया के बारे में। एम्फीबिया जो जिसे जंतु जगत का उभयचर कहा जाता है, आज उसके विषय में बात करेंगे हम लोग एम्फीबिया के विषय में। यह हमारे T G T, P G T, K V S, N V S और इसके साथ साथ नीट के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आज हम लोग इसी पॉइंट को डिस्कस करेंगे एम्फीबिया। सबसे पहले देख लेते हैं इसका कॉमन कैरेक्टर यानी जनरल कैरेक्टर क्या क्या है। तो एम्फीबिया मीन्स या डुअल मोड ऑफ लाइफ, यानी यह जो है जीवन के दो, amphibia means dual mode of life, यानी यह, अ, दो तरह से जीवन, यानी जल में भी जीवन जी सकता है और स्थल में भी, यानी इसमें डुअल मोड ऑफ लाइफ पाई जाती हैं, डुअल मोड्स ऑफ लाइफ, इसीलिए इसे जंतु जगत का उभयचर कहते हैं। एम्फीबिया वर्ग के जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं जिनमें डुअल मोड ऑफ लाइफ पाया जाता है। This can be live in water as well as lands, यानी ये जल में भी और लैंड पे भी, दोनों पे भी रह सकते हैं। Amphibia is the first vertebrate to mate transition from the aquatic to terrestrials mode of life, यानी एम्फीबिया एक ऐसे वर्टिब्रेट है, पहले वर्टिब्रेट है जो इक्वेटिक से टेरेस्ट्रियल मोड ऑफ लाइफ को व्यतीत कर सकते हैं, यानी यह इक्वेटिक से कहाँ पे आए, जल से अब टेरेस्ट्रियल्स हैबिटेट्स जो है इनके लिए वहाँ पर ये अपना जीवन यापन कर सकते हैं। तो यह इनमें एक विशेष प्रकार का गुण यह डेवलप्ड किए, यानी इवोल्यूशंस में हमने देखा जितने भी फाइलम थे तो उन सभी फाइलों में यह पहला फाइलम है जिसमें यह जो है इक्वेटिक से, अ, टेरेस्ट्रियल हैबिटेट भी शो कर रहा है। हैबिट हैबिटेट में हम देखेंगे amphibia occur in the fresh water, fresh water में पाया जाता है, मॉइस्टी लैंड, और उसके साथ साथ मॉइस्टी लैंड यानी नमी, जहाँ पे नमी, भूमि नमी होती है वहाँ पे भी ये देखने को मिलता है। दीज आर नो मराइन्स, ये एक इसमें मुख्य रूप से बात यह है कि यह समुद्री नहीं होते हैं। तो यह प्रश्न हमारे क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है, नीट के एग्जाम में या केवीसी एग्जाम में, किसी भी प्रकार के एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा फाइलम है जो मराइन नहीं है। तो एम्फीबिया जो है इसमें कोई भी ऑर्गेनिज्म मराइन नहीं होता है, समुद्री नहीं होते हैं। Some frog live in tree, कुछ पौधे जो होते हैं, कुछ जीव इसमें जो होते हैं पौधे पर भी रहते हैं, जैसे हाइला, जिसको हम ट्री फ्रॉग भी कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्री फ्रॉग। और उसके साथ साथ यहाँ पे हम बात करेंगे जो, अ, जैसे कि आपने देख लिया यह फ्रॉग हो गया, या फ्रॉग के केस में जैसे यह फ्रॉग जो होते हैं यह मुख्य रूप से, यानी यह मुख्य रूप से आप लोग देखते होंगे फ्रॉग या सैड, सैडमायर जो होते हैं, जो एम्फीबियंस फाइलम के ऑर्गेनिज्म हैं, तो यह मुख्य रूप से ऐसे स्थानों पर रहते हैं जहाँ पर वाटर उपस्थित होता है। तो इसका रीज़न यह होता है कि ऐसे स्थानों पर रहने के लिए वो, क्योंकि इनका जो त्वचा है, त्वचा को इनको नम बनाए रखना होता है, क्योंकि त्वचा से रिस्पिरेशन होता है, तो इसके लिए भी यह आवश्यक हो सकता हो जाता है कि यह ऐसे स्थानों पर रहें जहाँ पर वाटर अवेलेबल रहे। और उसके साथ साथ यह ऐसे स्थानों वाटर के नियर इसलिए, जल के पास इसलिए रहते हैं क्योंकि अगर किसी प्रकार का जो प्रेडेटर से इनको कोई खतरा है तो तुरंत ये जल में क्या होते हैं, चले जाते हैं। और एक कारण यह भी है कि, और एक कारण है कि रिप्रोडक्शंस के लिए भी यह क्या है, रिप्रोडक्शंस के समय ये जल में चले जाते हैं। इनको वाट यानी इक्वेटिक हैबिटेट उस समय शो करते हैं रिप्रोडक्शंस के समय, तो जल इसके लिए भी चाहिए। इसीलिए जितने भी एम्फीबिया हैं वह ऐसे स्थानों पर पाए जाते हैं ये जिसके आसपास जल उपस्थित होता है। जल क्या होता है, उपस्थित होता है। तो जल के उपस्थित रहने के लिए क्योंकि इनकी त्वचा को नम बनाए रखना होता है तो त्वचा के द्वारा भी रिस्पिरेशन होता है। त्वचा के द्वारा जो रिस्पिरेशन होता है उसको क्या कहते हैं हम, क्यूटेनियस रिस्पिरेशन कहते हैं। और उसके साथ साथ यह प्रेडेटर से बचने के लिए भी जल के आसपास रहते हैं। और at the time of copulations यानी कैपुलेशंस के समय भी यह क्या होते हैं, जल में चले जाते हैं। तो ये तीन जो कैरेक्टर हैं जिसके कारण यह जल के आसपास एम्फीबियस जो होते हैं पाए जाते हैं, निवास करते हैं। उसके बाद टेम्परेचर की बात करें तो जितने भी एम्फीबियास हैं they are poikilothermous, यानी इनका जो टेम्परेचर होता है इन्वायरमेंटल के टेम्परेचर के अनुसार फ्लैक्चुएट करता है, यानी बदलता रहता है। जैसे कि वातावरण का तापमान बदलेगा तो इनके, इनका भी बॉडी टेम्परेचर क्या हो जाएगा, उस वातावरण के तापमान के अनुसार क्या हो जाएगा, अब बदल जाएगा। यानी टेम्परेचर अगर कम हो रहा है तो इनका भी टेम्परेचर कम होगा, अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो इनके बॉडी टेम्परेचर भी क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए जब बहुत अधिक तापमान कम हो जाता है तो उस समय यह शीत निस-, शीत निद्रा में चले जाते हैं, जिसको हम हैवी रेन, हैवी, हैवी नेरेशंस कहते हैं। क्या कहते हैं, हैवी नेरेशन। यहाँ पे हैवी रेनेट लिखा हुआ है तो उसको क्या कहते हैं, हैवी नेरेशंस कहते हैं। इन विंटर सीजन्स में होता है। और जब बहुत तेज, अ, गर्मी होती है तो उस समय यह, अ, तापमान बहुत ज़्यादा इनका अधिक होने लगता है, तो उस समय वह समर निद्रा में चले जाते हैं, जिसको हम एस्टिवेशंस कहते हैं या एस्टिवेट कहते हैं। क्या कहते हैं, एस्टिवेशन या एस्टिवेट कहते हैं। तो यह ड्राई या समर सीजन में होता है और हैबिनेरेट या हैबिनेरेशंस जो होता है यह विंटर सीजन में होता है। इसको हम शीत निष्क्रियता कहते हैं और इसको हम ग्रीष्म निष्क्रियता कहते हैं। बॉडी फॉर्म की बात करें, करें तो it may be long, बड़ा होता है, and narrow, short, broad, disappeared और कैलेंड्रिकल टाइप का होता है। It is, it is divisible या हेड, ट्रंक और टेल में क्या होता है, बटा होता है। यानी हेड में, नीक में, ट्रंक में और टेल में यह क्या होता है, बटा होता है। इन सम फॉर्म कुछ में जो होता है नीक एब्सेंट होता है और कुछ में नीक क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। अपेंडिसेस की बात की जाए तो there is two pair of penta pentactylate limbs जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, जिसमें जो होती हैं फोर से फाइव फीवर डिजिट जो होते हैं पाए जाते हैं, जिसमें से चार से पाँच और उसमें डिजिट देखने को मिलता है। हाइंड लिम्स जो होता है आर लार्जेस्ट, यानी आगे की जो दो पैर होते हैं हाइंड लिम्स वो बड़े होते हैं।
सॉरी दोस्तों, हाइंड लिम्स जो होते हैं वह लार्जर होते हैं देन फोर लिम्ब के अपेक्षा। Frog and toads for leaping, जो उनको उछलने में क्या करते हैं, मदद करते हैं। These are nearly same size in salamander. Salamander में लेकिन क्या होता है कि दोनों लिम्स एक बराबर होते हैं। In some appendage limb are absent, कुछ में क्या होते हैं लिम्स अब्सेंट होते हैं, जैसे एपेडो, एपोडा वर्ग में, तो एम्फीबिया में एपोडा में जो होते हैं लिम्स जो होते हैं अनुपस्थित होते हैं। यह देख रहे हैं एपोडा में यह दिखाया गया है जिसमें लिम्ब क्या है, नहीं है। और डिजिट आर विदाउट क्लॉ, और क्लॉ भी नहीं पाए जाते। Nails hoofs often have webs. Skin की बात करें तो it is smooth moisty, इनका जो स्किन होता है स्मूथ होता है, मॉइस्टी नम, नमी, नमयुक्त होता है, रिच मॉइस्टी होता है, और मल्टी सेलुलर म्यूकस यानी म्यूकस का भी स्राव होता है, और इसमें पॉइजनस ग्लैंड भी होती हैं जो पॉइजनस का क्या करती हैं, सेक्रेशंस करती हैं। It is highly vascular and respiratory in the moisty species, यानी यह रिस्पिरेशन में भी क्या करता है, स्किन मदद करता है। और स्केल में भी scale are mostly absent, scale जो होते हैं एब्सेंट होते हैं। स्पेक्ट एपोडा, एपोडा में होता है, एपोडा में स्केल जो होते हैं डेवलप्ड होते हैं। Have minute scales, scales skin यानी माइन्यूटा, जैसे कि हमने माइन्यूटा में पढ़ा, एपोडा में, सॉरी दोस्तों एपोडा में हमने पढ़ा, एपोडा है, एपोडा में क्या होते हैं, माइन्यूट स्केल जो होते हैं डेवलप्ड होते हैं। इंडोस्केलेटन की बात करें तो it is a largely bony type का होता है। Skull is flattened and dinodelix, dinodelix होता है। That is two osso, occipitals condyles उपस्थित होते हैं। Notochord does not present, notochords present नहीं होते हैं। First vertebrate, first vertebrates is specialised to provide some movement to heads. यह पहला है जिसमें जो फर्स्ट एटलस होता है जिसमें मोमेंट यानी फर्स्ट वर्टिब्रेट में ही, अ, मोमेंट देखने को मिलता है। डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो mouth is large and armed with teeth in the upper both the jaw. Teeth are acrodont. Teeth जो होते हैं एक्रोडेंट होते हैं जो आसानी से टूट जाते हैं, यानी एक्रोडेंट टीथ ऐसे टीथ जो आसानी से टूट जाए उसे हम क्या कहते हैं, एक्रोडेंट कहते हैं। माउथ लार्ज होता है, arm with teeth and upper व बोथ जा, दोनों जबड़ों ऊपर और नीचे के जबड़ों के साथ जो इसमें टीथ जो होते हैं लगे होते हैं माउथ में। माउथ लार्ज होता है, आर्म विथ टीथ, टीथ के द्वारा अपर और लोअर जबड़ों में टीथ जो होते हैं उपस्थित होते हैं, और टीथ क्या होते हैं, एग्रोटेंट होते हैं जो आसानी से टूट जाते हैं।
डाइजेस्टिव सिस्टम में एम्फीबियस, फ्रॉग्स और टोड्स, जैसे कि एम्फीबिया में फ्रॉग और टोड्स में are the first vertebrate to have true tongues, जिसमें जीवा जो होते हैं ट्रू टंग्स उपस्थित होते हैं, यानी जो टंग्स होते हैं वह बाइलोब्ड यानी दो भागों में डिवाइडेड नहीं होते हैं। A true tongues has muscles and protoscibles. Tongues is soft, mucus coated and attach the front end frog toads alimentary canals lead into the cloaca. Alimentary canal जो होती है क्लोएका में जाकर खुलती है। क्लोएका एक ऐसा ओपनिंग होता है जहाँ पर से, जहाँ से जो अनडाइजेस्टिव वेस्ट होता है वो बाहर पास आउट होता है और यूरिन भी पास आउट होता है, और इसके साथ साथ जो गोनैड्स होते हैं यानी जो स्पर्म और ओवा जो होता है वह भी क्लोका, क्लोएका के थ्रू पास आउट होता है। तो यह जो होता है एम्फीबियस वर्ग में देखने को मिलता है क्लोएका। रिस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो रिस्पिरेशन टेक प्लेस यानी लंग्स के द्वारा होगा तो उसको हम पल्मोनरी रिस्पिरेशन कहेंगे। Lining of buccal pharyngeal cavity यानी बकल फेरेंजियल कैविटी जो इसमें पाई जाती है जिसको वोकल सैक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? वोकल सैक्स, यानी lining of buccal pharyngeal cavity के द्वारा भी रिस्पिरेशन हो जाता है। स्किन के द्वारा होता है तो स्किन के द्वारा होने वाले रिस्पिरेशन को क्या कहते हैं? क्यूटेनियस रिस्पिरेशन कहते हैं। और गिल्स के द्वारा भी रिस्पिरेशन देखने को मिलता है जिसको ब्रांचियल रिस्पिरेशन कहते हैं। तो pulmonary respiration buccal pharyngeal cavity, lining of buccal pharyngeal cavity के द्वारा भी गैसों का आदान प्रदान हो जाता है, स्किन के द्वारा भी होता है और गिल्स के थ्रू भी रिस्पिरेशन हो जाता है। Gills are always present in the larva, यानी गिल्स जो होते हैं हमेशा लार्वा अवस्था में देखने को मिलते हैं, but may be persist in the adults. Some form have vocal cord and vocal sacs, यानी वोकल सेक्स आप लोग देखते होंगे एम्फीबिया वर्ग में जो मेल होते हैं जिसमें वोकल सेक्स प्रेजेंट होते हैं, जिसे गाड़ी अट्टर अट्टर की आवाज़ें करते हैं, तो यह मेल में उपस्थित होते हैं वोकल सेक्स। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो हार्ट जो होता है तीन चैम्बर में डिवाइड होता है with two auricles and one ventricles इसमें उपस्थित होता है, यानी टू ऑरिकल हैं, एक लेफ्ट एक राइट आरटीएम है और लेफ्ट आरटीएम है और एक क्या है वेंट्रिकल्स है। इस वेंट्रिकल्स में प्योर और अनप्योर दोनों प्रकार के ब्लड जो होते हैं उपस्थित होते हैं वेंट्रिकल्स में। तो यहाँ पे राइट आरटीएम में यहाँ पे देख रहे हैं राइट आरटीएम में जो होता है ब्लड अनऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है ये राइट एटीएम में लाया जाता है, फिर राइट एटीएम से यह चला जाता है वेंट्रिकल्स में, और ये वेंट्रिकल्स से यह यही ब्लड जो होता है वो लंग्स में स्थानांतरित किया जाता है, लंग्स में जहाँ पे इसका ऑक्सीजनेटेड होता है, और उसके पश्चात यह लेफ्ट आरटीएम में वापस आ जाता है और लेफ्ट आरटीएम से पुनः यह वेंट्रिकल्स में चला जाता है। तो इस तरह से वेंट्रिकल्स में ऑक्सीजनेटेड और अनऑक्सीजनेटेड दोनों प्रकार के ब्लड जो होते हैं मिक्स होते हैं।
फिर यहाँ से यह जो होता है ब्लड पूरे शरीर में भेजा जाता है, सिस्टमेटिक कैपिलरीज के थ्रू यह पास आउट किया जाता है। तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे देखिए जहाँ पे मिक्स्ड ब्लड है, यह देख रहे हैं यहाँ पे मिक्स्ड ब्लड दिखाया गया है, जहाँ पे दोनों प्रकार के ब्लड है। ऑक्सीजनेट ब्लड रेड कलर से दिखाया गया है और डी ऑक्सीजनेट ब्लड जो है यह हल्के नीले रंग से दिखाया गया है। तो थ्री चैम्बर्ड है, हार्ट क्या है, three chambered. This is advantage to over two chambered of fishes, यानी इससे पहले हम लोग देख रहे थे कि हार्ट टू चैम्बर्ड था जैसे कि फिश में। The left and right auricles receive blood from the lungs and rest the body respectively. The ventricles pump out the mixed blood, जैसा कि हम बताए हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो sinus venosus and truncus arteriosus are present होते हैं। साइनस वेनोसस और, और जो होते हैं ट्रैंकुअस एंट्रियोसस प्रेजेंट होते हैं। रीनल पोर्टल सिस्टम डेवलप्ड होता है इसमें। और रेड ब्लड जो होते हैं वो ओवल शेप के होते हैं, बाई कन्वेक्स होते हैं और न्यूक्लिएटेड होते हैं। क्रेनियल नर्व की बात करें या सेंस ऑर्गन की बात करें तो क्रेनियल नर्व जो होते हैं टेन पेयर में पाई जाती हैं। फीसेस में भी टेन पेयर था, इसमें भी टेन पेयर पाई जाती हैं। There is no external ears, कोई एक्सटर्नल ईयर नहीं पाया जाता, लेकिन middle ear with single auditory ossicles जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। Is presents additional to internal ears. Tympanums covered with middle ears, यानी टेम्पेनल्स जो होता है टेम्पेनम्स वह प्रेजेंट होता है। लेटरल लाइन सेंस ऑर्गन जो होते हैं उपस्थित होते हैं, जैसा कि फिश में भी लेटरल लाइन सेंस ऑर्गन उपस्थित थे। In larva and aquatic forms, यानी लेटरल लाइन सेंस ऑर्गन जो होते हैं वह लार्वा अवस्था में दिखाई देते हैं, और जो इक्वेटिक होते हैं उनमें भी यह क्या होता है, डेवलप्ड होता है। तो टेन पेयर क्रेनियल्स नर्व हैं, एक्सरेटरी नो एक्सरेटरी ईयर है, सिंगल ऑडिटरी ऑसिकल्स उपस्थित हैं, और उसके बाद टेम्पेनम भी उपस्थित है मिडिल ईयर में। एक्सरेटरी सिस्टम की बात करें तो excretory is done by a pair of kidney, एक जोड़ी किडनी पाई जाती है। Excretory waste material is ammonia होता है, लेकिन ये लार्वा अवस्था में, जब लार्वा अवस्था में होता है तो उसमें एक्सरेटरी प्रोडक्ट जो होता है अमोनिया होता है, लेकिन एडल्ट में जो होता है एक्सरेटरी प्रोडक्ट यूरिया होता है। यूरिनरी ब्लैडर्स इज प्रेजेंट, इसमें यूरिनरी ब्लैडर्स देखने को मिलता है। यहाँ पे देख रहे हैं यूरिनरी ब्लैडर्स दिखाया गया है।
रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो gonads lead into the cloaca, यानी गोनाड्स जो होते हैं स्पर्म और ओवा क्लोएका के थ्रू पास आउट होते हैं बाहर, और उसके बाद वो फर्टिलाइजेशन होता है। सेक्स आर सेपरेट, यानी जो मेल और फीमेल होते हैं अलग अलग होते हैं। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलता है, मेल और फीमेल को देख करके पहचाना जा सकता है। जैसे मेल फ्रॉग हैं तो उसमें वोकल सेक्स जो होगा वह डेवलप्ड होगा। Male lacks copulatory organs, male में किसी प्रकार का कॉपुलेटरी ऑर्गन्स नहीं पाया जाता। फर्टिलाइजेशन मोस्टली एक्सटर्नल, जो फर्टिलाइजेशन होता है वह एक्सटर्नल होता है। It is, लेकिन जो सेडमेल्टर सेडमेंटर्स है, सैलमेंडर जो है, सैलमेंडर्स में जो होता है ये इंटरनल होता है। एक्सटर्नल तो होता है, बाकी सब में एक्सटर्नल होगा, लेकिन सैलमेंडर में क्या होगा, इंटरनल होगा। Most form of the oviparous, यानी यह अंडे देते हैं। सम, लेकिन कुछ जो होते हैं ओ ओवोविविपेरुअस होता है, जैसे कि सैलमेंडर। सैलमेंडर क्या है, ओवोविविपेरुअस है। Life history obtain includes the aquatics larva, यानी जो होता है इक्वेटिक लार्वा अवस्था देखने को मिलता है, जिसको क्या कहते हैं, टैडपोल कहते हैं। और टैडपोल में मेटामॉर्फोसिस होता है, तो यह एडल्ट में क्या होता है, कन्वर्ट होता है। पेरेंटल केयर देखने को मिलता है। पेरेंटल केयर्स मेनी एम्फीबियस सा पेरेंटल केयर्स, बहुत से एम्फीबिया जो होते हैं पेरेंटल केयर दिखाई देता है। पेरेंटल केयर किसे कहते हैं, तो जैसे कि यह एग और या यंग वन बेबी का, यंग वन बेबी या एग का जब यह देखभाल करते हैं तो उसी को क्या कहते हैं, पेरेंट्स के द्वारा जब यंग वन बेबी या एग का देखभाल किया जाए तो उसी को कहते हैं पेरेंटल केयर। तो एम्फीबिया में यह पेरेंटल केयर देखने को मिलता है। लेकिन अगर बात की जाए मैमल्स में तो सबसे ज़्यादा मैमल्स में पेरेंटल केयर देखने को मिलता है। Male midwife toads carries egg round the thighs, और उसके बाद female Surinamese toads carries egg special pits in the black tails tadpoles. यानी यहाँ पे जो होता है आ, कुछ फ्रॉग्स जो होते हैं उनके पीछे एक बैग लाइक संरचना बनती है, जिस पर वह क्या करते हैं, एग को कैरी करते हैं। क्या करते हैं, एग को कैरी करते हैं जब तक इसमें से यंग वन न निकल जाए। तो इसमें पेरेंटल केयर देखने को मिलता है। ओरिजिन्स, ओरिजिन की बात करें तो amphibians have evoluted from the lungs breathing lobe finned bony fishes, यानी lungs breathing lobe finnated bony fishes इनकी उत्पत्ति हुई है। Their paired up head fleshy lobe and give rise to limbs. The ancestor group is at present represented by a living fossils Latimeria, यानी इनका जो है एंसेस्टर है लैटिमेरिया है। ऐसा माना जाता है कि जो इनका लिविंग फॉसिल्स हैं जिससे इनकी उत्पत्ति हुई है उसको कहते हैं लैटिमेरिया। इन्हीं से एम्फीबिया से क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है।
एडवांसमेंट क्या देखने को मिला हमें एम्फीबिया में, यानी फीसेस से क्या एडवांसेस देखने को मिले एम्फीबिया वर्ग में, तो हम लोग देखेंगे amphibia saw advancement over the fishes in havings. क्या क्या एडवांसमेंट था, तो पेंटा, पेंटा सैटलेटेड लिम्स देखने को मिला, मोमेंट ऑन द लैंड्स जो क्या होते हैं, अ, अ, लैंड पर चलने के लिए इन, इनमें जो है पाथ का जो डेवलपमेंट हुआ है जिसको हम पेंटा, पेंटा सैटलेटेड लिम्स कहते हैं, यह डेवलप्ड हुआ जो एक विशेष फीचर है। आईलिड्स एंड टीयर ग्लैंड्स जो हैं, आईलिड्स और टीयर ग्लैंड्स जो हैं for the protecting eye and on the lands, यानी आईलिड्स जो कि डेवलप्ड हुई जो उसको प्रोटेक्ट किया, अ, लैंड्स पर। मिडिल ईयर्स, मिडिल ईयर्स दिखाई दिया, उसके बाद ट्रू टंग्स यानी ट्रू टंग्स इसमें देखने को मिला, कैप्चर फॉर फूड भोजन को पकड़ने में, और इंटरनल नर्व्स और लंग्स एयर ब्रीदिंग यानी लंग्स एयर ब्रीदिंग देखने को मिला, और टू आर्टिकल यानी थ्री चैम्बर्ड हार्ट भी देखने को मिला इसमें। यह एडवांसमेंट है इसमें। इससे पहले दो पेयर हार्ट था फीसेस में, तो यहाँ पे थ्री पेयर्ड हार्ट हो गया। इंटरनल नेर्स यानी लंग्स एयर ब्रीदिंग देखने को मिला, और उसके बाद पेंटा सैटियल स्लिम देखने को मिला जो मोमेंट ऑन द लैंड यानी पृथ्वी पर चलने में मदद कर रहा था। आईलिड में विकास हुआ, और उसके बाद middle ears transmitted aerial sound wave to the internal ears और ट्रू टंग्स भी देखने को मिला। तो यह क्या हुआ, एडवांसमेंट हुआ, अ, एम्फीबिया वर्ग में। एग्जाम्पल क्या क्या है, तो एग्जाम्पल देखेंगे हम लोग। एग्जाम्पल जैसे ब्यूप, राना, सैलमेंडर, एम्फीयूबीमा, प्रोटेस, नेक्टोरस और इचेथोपियस, इचेथो, इचिथोपियस जो है ब्लाइंड वर्म जिसको कहते हैं इचिथोपियस को। तो यह इसके क्या है, कॉमन एग्जाम्पल है। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.